किसी ने क्या खूब कहा है ना कि हार और जीत आपकी सोच पर निर्भर करती है। मान लो तो हार और ठान लो तो जीत है। बहुत समय पहले की बात है, रामपुर नाम का एक छोटा सा राज्य हुआ करता था। एक दिन गुप्तचरों ने राजा को सूचना दी कि पड़ोसी राज्य हम पर हमला करने वाला है। गुप्तचरों ने यह भी बताया कि खबर एकदम पक्की है, बस दो दिनों के अंदर पड़ोसी राज्य अपनी विशाल सेना के साथ हमारे राज्य पर हमला कर देगा। उनकी सेना बहुत बड़ी है, उनके सम, सामने हमारा टिकना नामुमकिन है। राजा परेशान हो गया, चिंतित हो गया। उसने तुरंत सभा बुलाई और सबसे सलाह मांगने लगा और कहने लगा, हमारा मरना तो तय है, मगर किसी व्यक्ति के पास कोई सुझाव है तो आप दे सकते हैं। एक मंत्री सामने आया और बोला, महाराज, अब जब हमारे जान पर बन ही आई है तो इसका एक ही उपाय है कि हमें आज ही पड़ोसी राज्य पर हमला कर देना चाहिए। राजा बोला, मंत्री जी, हमारी सेना तो बहुत छोटी है, हम उनका मुकाबला कैसे करेंगे, क्योंकि उनकी तो विशाल सेना है। मंत्री बोला, महाराज, पड़ोसी राज्य की अभी युद्ध की तैयारी नहीं है, क्योंकि वो दो दिन बाद हमला करने वाले हैं, तो क्यों ना उनसे पहले हम ही उन पे हमला कर दें। अगर हमने अभी हमला किया तो वह संभल नहीं पाएंगे और हमारे जीतने की कुछ उम्मीदें बनेंगी। ऐसे भी अगर हमने हमला नहीं किया तो भी हमारा अंत तो तय ही है, क्योंकि दो दिन बाद पड़ोसी राज्य हम पर हमला बोलेगा ही। राजा को ये सुझाव पसंद आया। उसने तुरंत अपनी सेना को तैयार होने का आदेश दे दिया और राज्य के नागरिक भी सेना के साथ जुड़कर युद्ध करने निकल पड़े। पड़ोसी राज्य में जाने से पहले सेना को एक विशाल नदी के ऊपर पुल को पार करके जाना था। जैसे ही सेना पुल पार करके पड़ोसी राज्य में घुसी तो राजा ने उस पुल को आग लगवा दी और सेना को बोल दिया कि अब हमारे पास वापस आने का कोई रास्ता नहीं है, या तो हमें जीतना है या फिर यहीं मरकर प्राण त्याग देने हैं। सभी सैनिक अपनी पूरी क्षमता के साथ लड़े और पड़ोसी राज्य की बड़ी सेना को मात दे दी। दोस्तों, इस कहानी से हमें बहुत बड़ी सीख मिलती है कि जैसे राजा ने अपनी सेना की असफलता के सभी रास्ते बंद कर दिए थे, ठीक वैसे ही आपको भी अपनी असफलता के सारे रास्ते बंद कर देने चाहिए। आपको यह समझना होगा कि जब इंसान के सभी रास्ते बंद होते हैं तभी वह सबसे ज़्यादा मेहनत करता है और सफलता हासिल करता है। अपनी सफलता के लिए खुद को झोंक दीजिए।
आप असफलताओं के बारे में सोचे ही मत, क्योंकि दोस्त आपके पास असफल होने का ऑप्शन ही नहीं है। खुद को फेल होने का ऑप्शन ही मत दो। कभी मन में डर को मत बैठाओ। आपको डरने की ज़रूरत ही नहीं है दोस्त, क्योंकि दुनिया में ऐसी कोई समस्या ही नहीं है जो आपकी क्षमता से बड़ी हो। आप बस मेहनत कीजिए, खुद पर विश्वास कीजिए और अपने काम को लगन से कीजिए, क्योंकि सफलता आपकी राह देख रही है।